ओ भाई साहब, domino को इन्होंने क्या बना दिया है यार, इसके साथ में क्या कर दिया है भाई। एक लेवल 70 अवेकन कैरेक्टर मार रही है टीयर 4 कैरेक्टर को, adam को मार रही है, jean gray को मार रही है, मतलब पूरा तबाही मचा के रखा भाई timeline बैटल से। बट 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 भाई साहब एक खेल कर दिया है इन्होंने। यस, ये आप जो देख रहे हो ये मतलब देखने में कुछ और है और रियलिटी कुछ और है भाई साहब। यहाँ पे आप देख रहे हो कि adam warlock को ये मार रही है मस्त तरीके से और ये पूरे के पूरे टीम को मार दे रही है एकदम अकेले। लेकिन ये सच्चाई नहीं है, ये झूठ है, झूठ है, झूठ है। मार्वल वालों ने हमारे साथ धोखा किया है, हमारे भावनाओं के साथ में खेला है, हमारे साथ इन्होंने चीटिंग की है। अभी मैं आपको पूरा का पूरा सच दिखाता हूँ, इसके पीछे का सच क्या है। यस, यहाँ पे आप देख सकते हो हम जीत गए सिर्फ और सिर्फ domino से। अभी मैं आपको इस domino का बिल्ड दिखाता हूँ, उसके बाद में पूरा का पूरा सिस्टम दिखाऊंगा भाई क्या इन्होंने किया भाई, कांड कर दिया इन्होंने, पूरा हमारे साथ एकदम से खेल कर दिया, हमारे भावनाओं के साथ खिलवाड़ कर दिया है। यहाँ पे देख सकते हो 11,000 का रैंकिंग है। बाकी अगर आप इसका बिल्ड देखोगे तो मैंने स्किल वगैरह अच्छा कर दिया, मतलब मैक्स कर लिया है जो रिक्वायरमेंट थे 3 4 5। और इसका 3 स्किल थोड़ा इंपॉर्टेंट है, लाइक यहाँ पे देख सकते हो pvp के लिए है 40% चांस टू पेनिट्रेट और एक्युमुलेशन है, डैमेज डिपेंड ऑन एचपी, तो हमको एचपी बढ़ाना है और रिफ्लेक्ट वगैरह भी है इस थर्ड स्किल में। तो एचपी बढ़ाने के लिए हमने दिया है इसको ctp of mighty refinement. Yes guys, mighty refinement हमने दे दिया था शुरू में, हमने देखा भाई साहब बहुत तबाही मचा रही है, तो इसलिए हमने रिफाइनमेंट चिपका दिया क्योंकि इसके पास ऑलरेडी गार्ड ब्रेक इम्यूनिटी है, ठीक है। तो आप रिफाइनमेंट लगा सकते हो, बट लगाना नहीं है, बट लगा <laughs> लगाना नहीं है। चलो मैं आपको और मैच दिखाता हूँ, थोड़ा सा और pvp वाला मैच दिखाता हूँ, उसके बाद में इसकी रियलिटी दिखाता हूँ। भाई मतलब कतई चूतिया काट दिया है भाई, फिर से बोल दिया यार। देखो यार मेरा लाइव स्ट्रीम 2.5 घंटे का लाइव स्ट्रीम जो मैंने पिछला किया था अपडेट का, उसमें येलो डॉलर आ गया, मतलब उसमें अब मुझे 1 रुपया भी नहीं मिलेगा यार, 2.5 घंटे का मेहनत बर्बाद हो गया। बट कोई नहीं, अपने को मज़ा चाहिए, अपने को चाहिए इंटरटेनमेंट। जाने दो भाई, जाने दो भाई, चलेगा चलेगा। चलो यहाँ पे <laughs> देखते हैं domino. तो गाइस यहाँ पे स्पाइडरमैन के खिलाफ थोड़ा सा इसको दिक्कत हो रहा है, क्योंकि स्पाइडरमैन देखो क्या ना ये इनविंसिबल हो जाता है, तो इसका काउंटर वाला सिस्टम जो है थर्ड स्किल वो अच्छे से काम नहीं कर पा रहा है, ठीक है। तो हाँ स्पाइडरमैन को मार देती है कभी कभी, बट ऐसा 100% कंसिस्टेंसी नहीं है, मतलब ऐसा हर बार नहीं मार पाती है, तो थोड़ा सा दिक्कत है स्पाइडरमैन के साथ में। बाकी हम यहाँ पे खेल लेंगे jean Grey एंड adam के साथ, मतलब adam के खिलाफ। और हाँ वुल्वरीन के खिलाफ गलती से भी मत जाना, क्योंकि ये कम्बेट टाइप का कैरेक्टर है और हमारी domino स्पीड टाइप की, तो मतलब तबाही मचा देगा वुल्वरीन। बट हाँ jean gray को भी आप मार सकते हो, लाइक यहाँ पे आपको दिखाता हूँ मैं। ओके 5 स्किल नहीं यूज़ हो रहा भाई साहब, 5 स्किल यूज़ नहीं हो रहा क्योंकि वो आई फ्रेम ही थी, ठीक है कोई बात नहीं, एक बार मर गई। 5 एंड 3 एंड ये बूम, ठीक है। अब हमारा 5 एंड 3 दोनों यूज हो गए थे, तो adam को कैसे मारते भाई। फाइव एंड थ्री ही इसका इम्पोर्टेंट स्किल है। मतलब देखो फाइव स्किल में इनविंसिबिलिटी है और थ्री स्किल में काउंटर है। थ्री स्किल से हमको मारना है और फाइव स्किल से हमको सर्वाइव करना है, मतलब ऐसा इनविंसिबिलिटी लेके, ठीक है। तो यस, अपना अगर दोनों रेडी रहेगा तो सही होगा। बाकी देखो कूल डाउन थोड़ा लंबा है फाइव एंड थ्री का, तो थोड़ा दिक्कत हो सकता है। थोड़ा कूल डाउन कम रहता तो हो सकता है और अच्छे से काम करती है। ओके, ये पिछला वाला मैच ओके ठीक है, जो हमने शुरू में देखा था ये वही मैच है। एक बार फिर से देख लो आप, यहाँ पे इसने मार दिया है adam warlock को एंड फाइव स्किल में इनविंसिबिलिटी। हाँ एक चीज़ है कि ये काउंटर अटैक देखो यहाँ पे जो adam का सेकंड स्किल है ना, इसको वन शॉट नहीं करता है। और अगर इसका आर्टिफैक्ट आपके पास है, मतलब मिल गया कहीं से भी, या फिर जो इवेंट आ रहा है उसमें से अगर आपने आर्टिफैक्ट ले लिया तो इसकी सर्वाइबिलिटी और अच्छी हो जाएगी। यस, ये और ज़्यादा सर्वाइव करेगी, क्योंकि इसके आर्टिफैक्ट में पहले तो रिमूव ऑल डिबफ है, ठीक है। तो आप किसी का भी लीडरशिप लगा सकते हो, लाइक गोर का लीडरशिप लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। गोर से भी आप गोर को खेलो और फिर domino को अलग से खेल सकते हो। लेकिन और हाँ उसमें एक चीज़ और है कि डॉज भी है, ठीक है। डॉज है twenty percent dodge all attack, तो सर्वाइबिलिटी मस्त हो जाएगा। बट भाई साहब यहाँ पे देखो इन्होंने क्या कांड किया है हमारे साथ, कितना बड़ा scam किया है नेट मार्बल वालों ने। चलो मैं आपको दिखाता हूँ गाइज। यहाँ पे देखो बफ कैरेक्टर, क्या लिखा है, बफ कैरेक्टर, और इसका मतलब ये होता है कि इन्होंने इसको बफ कर दिया है, मतलब हमको दिखाने के लिए, हमको ऐसा गुमराह करने के लिए इन्होंने इसको बफ करके दिखाया है कि मतलब बफ करके डाला है डायरेक्ट गेम में कि जब तुम इसको timeline battle में लेके जाओ तो तुम्हारा परफॉर्मेंस बहुत ही टॉप लेवल का हो। भाई कितना ज़्यादा बफ किया पता है तुमको। ये देखो यहाँ पे इसका ग्रेड है फाइव, फाइव ग्रेड की बफ कर दिया इसको, सबसे ज़्यादा मैक्सिमम फाइव ग्रेड का। और इसमें एक ग्रेड यानी कि अगर वन रहेगा तो तुमको दस परसेंट का ऑल अटैक, दस परसेंट का डिफेंस एंड दस परसेंट एच पी मिलेगा। अब इंटू फाइव कर लो, मतलब पचास परसेंट का अटैक बढ़ा दिया है, पचास परसेंट का डिफेंस बढ़ा दिया है और पचास परसेंट का एचपी बढ़ा दिया है, प्लस पेनिट्रेशन बढ़ा दिया भाई पच्चीस परसेंट का। यहाँ पे देख सकते हो
काहे झूठ बोल रहे? छोड़ गद्दारी करबे तोरी बहन के गद्दारी करबे।
इतना बड़ा scam, मतलब अगर आप ध्यान नहीं दोगे इस चीज और इस चीज़ को कोई ध्यान नहीं देता भाई, इस पर कोई फोकस ही नहीं करता। मैंने लाइव स्ट्रीम में भी ये चीज़ नहीं देखा था, ठीक है, अभी मैंने रियलाइज़ किया है तब मुझे पता पता चला कि भाई कितना बड़ा scam हो रहा है हमारे साथ। मतलब लाइव स्ट्रीम में तो मैं बहुत ज़्यादा खुश हो गया था कि भाई हाँ domino बहुत अच्छा काम कर रही है, बट रियलिटी ये नहीं है भाई, रियलिटी में ये इतनी अच्छी नहीं है जितनी दिख रही है। ये एक हफ्ता ही रहेगा, अगले हफ्ते ये ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद में domino का क्या होगा परफॉर्मेंस। भाई ये मैं क्या बोलूँ यार, इस पर कुछ बोलना चाहोगे नेट मार्बल को, दो शब्द बोलना चाहोगे? अगर बोलना है तो कमेंट में बोल देना प्लीज़। कुछ कहना है नेट मार्बल को इस चीज़ पे, ये जो ये जो इन्होंने ट्रिक अपनाया है सेल करने के लिए, uniform बेचने के लिए, इस पे कुछ कहना चाहोगे? अगर यूट्यूबर लोग ध्यान ना दे तो फिर भाई तो कट जाएगा ना प्लेयर का।
यार मतलब कुछ भी चल रहा है यार। ये है सच्चाई, ये है domino की रियलिटी। और domino इतनी अच्छी नहीं है जितना कि हमको लगा था फर्स्ट इंप्रेशन में, जब तक कि हमको वो बफ वाला सिस्टम पता नहीं था, ठीक है। तो बहुत ध्यान से अगर आपको परचेज करना ही होगा domino, अगर अगर आपकी फेवरेट है तो फिर एक हफ्ता रुक जाओ, मतलब ठीक है। ये देखो, ये आज कौन सा डे है, आज थर्ड डे है, फ्राइडे। फ्राइडे को रीसेट होगा, फ्राइडे तक रुक जाओ, फ्राइडे के बाद ले लेना। जब ये आउट ऑफ बफ हो जाएगी उसके बाद में इसका देखना कितना अच्छा परफॉर्मेंस है, फिर अगर अच्छी हुई तो ले सकते हो। हाँ मतलब आर्टिफैक्ट रहेगा तो हो सकता है थोड़ा अच्छी हो जाए, बट बिना आर्टिफैक्ट को भाई तो ये ख़त्म ही है। तो बस यार इस वीडियो में इतना ही, बस इतना बोलना चाहूँगा कि भाई don't buy domino now, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।